Hey guys welcome back to another video. आज मैं एक्सप्लेन करूंगा मूविंग का एपिसोड 8 और 9 को। एपिसोड के स्टार्टिंग में हमें 1987 में एक प्लेन का सीन दिखाया जाता है, जहां सब कुछ नॉर्मल चल रहा था कि तभी हम प्लेन के बाहर एक उड़ते आदमी को देखते हैं, जो और कोई नहीं बोंग सियो के फादर डूशिक होते हैं। वो प्लेन के फ्रंट में जाकर पायलट को बताने की कोशिश कर रहे थे कि प्लेन में बॉम्ब है, प्लेन को जल्दी से लैंड कराओ, पर तभी प्लेन राइट की तरफ टर्न हो जाता है, जिसकी वजह से उसकी पकड़ प्लेन से छूट जाती है और वो प्लेन से दूर जाने लगता है और तभी प्लेन में बॉम्ब ब्लास्ट हो जाता है और कुछ ही पलों में प्लेन टुकड़ों में बिखर जाता है। जिसके बाद हम लियोन को पुराने एनआईएस के ऑफिस में देखते हैं, जहां उसे मिशन मिलता है कि उसे डोशिन के करीब जाकर उससे इंफॉर्मेशन हासिल करनी है। बाद में वो डोशिन की डिटेल्स पढ़ रही थी, जिसे देखकर उसे डोशिन पहली नजर में ही पसंद आ जाता है, जिसके अगले दिन से ही वो अपना काम करना स्टार्ट करती है। जहाँ डोशिन और उसका दोस्त लिफ्ट में था, तभी वहाँ ली हुन आ जाती है, जिसके बाद से वो रोज उसके सामने से आना जाना करती है, कभी गाड़ी के बहाने से तो कभी कॉफी पीने के बहाने से। धीरे धीरे डोशिक भी उसकी तरफ अट्रैक्ट हो रहा था और ऐसे ही ली हुन एक दिन कॉफी पी रही थी, जिसे देखकर डोशिक उनके पास जाने लगता है, पर तभी ली हुन वहाँ से चली जाती है। जिसके बाद एनआईएस के ऑफिस में डायरेक्टर जून उनसे कहते हैं कि अब से तुम रोज यहाँ आओगे और मुझे अपनी रिपोर्ट दोगे। वही ली हुन कॉफी मशीन के पास उसके आने का इंतजार कर रही थी, तभी उसे डोशिन के फुटस्टेप्स और उसके हाथ में जो चेंज थे उनकी आवाज सुनाई देती है, पर उसके पास चेंज होने के बावजूद भी वो लियोन से चेंज मांगता है। जिसके बाद दोनों भी कॉफी पीते हुए एक दूसरे को देखते हैं कि तभी हम दो साल पहले का चाइना का एक सीन देखते हैं, जहां एक इवेंट में सभी नॉर्थ कोरियंस को बुलाया था और लियोन वहां गाना गा रही थी। जिसके बाद वेटर सभी को कॉफी सर्व करता है, जिसके कुछ देर बाद जिन्होंने भी कॉफी पी थी वो धीरे धीरे से बेहोश होने लगते हैं और उनका मिशन था कि पार्टी में मौजूद सभी नॉर्थ कोरियन को मारना है और जिन लोगों ने कॉफी नहीं पी थी वो जानबूझकर बेहोश होने का नाटक कर रहे थे। तो वहाँ का लीडर वहाँ पर स्मोक बॉम्ब फेंक देता है ताकि जो भी लोग कॉन्शियस है वो ग्रेनाइट के धुएं से खांसने लगे और ये काम वो ली हुन को करने को कह रहा था, पर ली हुन को उन सब पर तरस आ रहा था, तो वो स्मोक बॉम्ब की जगह फ्लैश बॉम्ब फेंक देती है, जिससे सबको दिखना बंद हो जाता है। और फिर ली हुन अपने गन से गेट का लॉक तोड़ देती है और इशारे से सबको वहां से जाने के लिए कहती है, जिसके बाद वो सभी लोग वहां से भाग जाते हैं। तभी लियोन की आंख खुल जाती है। वही डूशिन कार के शीशे में देखकर अपने कपड़ों को सेट कर रहा था और ऑफिस में एंटर करने के बाद वो इधर उधर लियोन को ढूंढने लगता है, जिसके बाद लिफ्ट में जाते ही ली हुन वहां आ जाती है और जब वो लिफ्ट से जाने लगती है तो डोशिक उसके हाथ से फाइल ले लेता है, ये कहकर कि ये बहुत भारी होगी।
बाद में वो दोनों बैठकर कॉफी पीने लगते हैं, जहां हमें उनके बातों से पता चलता है कि डोशिन को उसके मिशन के बारे में पता है कि उसे कौन सा मिशन दिया गया है। ये सुनकर लीहुन डोशिन से कहती है कि लगता है कि ये मेरा मिशन फेल हो गया है। तो डोशिन उसे कहता है कि नहीं, तुम अब भी अपना मिशन कंटिन्यू कर सकती हो। जिसके बाद वो दोनों सच में एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं। वो दोनों डिनर करने के लिए जाते हैं और साथ में घूमने के लिए जाते हैं। वही दोनों को एक साथ खुश देखकर डोशिन का दोस्त भी खुश हो जाता है। वही दूसरी ओर हम डायरेक्टर जून को देखते हैं, जिसे यून पूछ रही थी कि तुम डोशिन के बारे में क्यों जानना चाहते हो, उसके मिशन के फेल हो जाने की वजह से। यहाँ वो लेडी डोशिन के प्लेन वाले मिशन की बात कर रही थी, जिस पर डायरेक्टर जून उसे कहते हैं कि उसने इसके अलावा भी एक मिशन फेल किया है जो कि चाइना का था, जहां उसे उसका सीनियर ली हुन को मारने का ऑर्डर दे रहा था, पर वो उसे शूट नहीं करता। इसके बाद हम डायरेक्टर जून और ली हुन को देखते हैं, जहाँ वो उनसे पूछ रहे थे कि क्या तुम्हें डूशिन के बारे में कुछ पता चला, जिस पर लियोन उनसे कहती है कि मुझे उसके बारे में अभी तो कोई भी सीक्रेट पता नहीं चला है। वहाँ से निकलकर वो डायरेक्टर जून के असिस्टेंट को उनकी पसंद की कॉफी बनाने का तरीका बताती है, क्योंकि उसने बहुत बार नोटिस किया है कि डायरेक्टर जून अपने सेक्रेटरी को कॉफी को लेकर चिल्लाते रहते हैं। जिसके बाद लिहुन देर रात तक काम कर रही थी, तभी डोशिन उसके विंडो में आ जाता है, जिसे हवा में उड़ते देखकर लीहुन पहले तो चौंक जाती है। बाद में वो अंदर आकर उसे बताता है कि वो उसके लिए खाना लाया है। जिसके बाद लीहुन भी उसे अपने सुपर पावर के बारे में बताती है कि उसकी देखने की और सुनने की शक्ति बाकी लोगों के मुकाबले बहुत ज्यादा है, और वो डोशिन के हार्ट बीट को सुनकर उसे बताने लगती है कि उसकी हार्ट बीट बहुत ज्यादा तेज है, जिसे सुनकर डोशिन लियोन को किस करता है, जिसकी वजह से वो अपनी फीलिंग संभाल नहीं पाता और वो किस करते हुए हवा में उड़ने लगता है, जिसे देखकर लियोन उस पर हंसने लगती है। जिसके बाद नेक्स्ट डे हम देखते हैं कि डायरेक्टर जून लियो को बुलाकर उसे कहते हैं कि उसका मिशन कंप्लीट हो गया है, अब उसे डोशिन के क्लोज जाने की कोई जरूरत नहीं। और ऐसे अचानक मिशन कंप्लीट हो जाने की वजह से वो थोड़ी शॉक्ड हो जाती है। और उसके बाद हम डायरेक्टर जून और उनके साथ एक लेडी को देखते हैं जो उन दोनों के बारे में ही बात कर रहे थे। तभी वह डायरेक्टर जून की सेक्रेटरी कॉफी लेकर आ जाती है और जब वो बाहर जा रही थी तो वो उन दोनों की बातें सुन लेती है कि लियोन ने उनसे झूठ बोला है कि उसे कुछ नहीं पता। और ये सुनकर डायरेक्टर जून की असिस्टेंट सीधा ली उन को कॉल करती है और उसे कॉल पर बताती है कि डायरेक्टर जून तुम्हारे झूठ के बारे में जानते हैं। ये सुनकर वो सीधा कॉफी मशीन के पास भाग कर जाती है। वहाँ कॉफी मशीन को चेक करने पर उसे उसमें टेप रिकॉर्डर और एक कैमरा दिखता है और उससे समझ आता है कि उन दोनों की बात रिकॉर्ड कर ली गई है और डायरेक्टर जून उन दोनों के बारे में सब कुछ जानते हैं। और फिर हम देखते हैं कि डोशिक लीहुन को दूर से देख रहा था, जिसके बाद डोशिक और लीहुन बहुत दिनों तक एक दूसरे से नहीं मिलते हैं। तभी एक दिन न्यूज आती है कि नॉर्थ कोरिया का लीडर मर गया है और ये खबर पूरे कोरिया में तेजी से फैल जाती है। यहाँ पर साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया के पार्टीशन होने के लिए सिर्फ पंद्रह दिन बाकी रह जाते हैं और डायरेक्टर जून को इस बात पर बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा था, और उन्हें लग रहा था कि ये सब डोशिक ने किया है। वो किसी भी तरह डोशिक को ढूँढने के लिए कहते हैं, जिसके बाद वो लियोन के पीछे बहुत सारे जासूस लगा देते हैं क्योंकि उन्हें यकीन था कि डोशिक उससे मिलने जरूर आएगा। और एक दिन लियोन ऐसे ही अपने घर पर बैठी हुई थी, तभी वो बाहर देखती है कि डोशिक उससे मिलने के लिए बाहर आया है, जिसे देखकर वो उसे कहती है कि तुम्हें यहाँ पर नहीं आना चाहिए था, जिस पर डोशिक उसे कहता है कि वो उसके बिना नहीं रह सकता था और उसे किस कर लेता है। तभी हम दूसरी ओर देखते हैं कि बाहर बहुत सारे स्नाइपर तैयार बैठे हैं और साथ ही उन्होंने डोशिक पर अपनी गन पॉइंट करके रखी हुई थी। तभी वहाँ बहुत सारे एजेंट आ जाते हैं और ये एपिसोड यही एंड हो जाता है।